ipl 2025 का mega auction जो होने जा रहा है, तो बीसीसीआई ने जो आ, प्लेयर रिटेंशन की जो नाम है वो सबमिट करने के लिए 31 अक्टूबर की लास्ट डेट रखी है। तो उससे पहले लगभग लगभग सभी टीमें अपने नाम सबमिट कर देंगे। लेकिन क्या एक आ, बेंगलोर में आपने देखा होगा टेस्ट मैच के दौरान जब rohit sharma को लेकर के एक फैंस है, बेंगलोर का वो फैंस था और rohit sharma के साथ एक खास डिमांड रखी है, क्या रोहित कौन सी टीम से ipl खेलने वाला है या फिर आरसीबी से खेल लो यार, ये चीजें आपने देखा होगा वीडियो में। तो उनके फैंस का ये कहना था कि आप rohit sharma यार आरसीबी के लिए क्यों नहीं खेलते हो, आरसीबी के लिए इस बार खेल लो। तो rohit sharma ने आ, हंस करके जवाब टाल दिया, कोई जवाब दिया नहीं है, उस बात को छोड़ दिया वहीं पर। लेकिन कुछ ना कुछ जरूर है मुंबई इंडियंस में जो चीजें चल रही है ना, बाहर निकल करके तभी तो आ रही हैं। लोग बोल रहे कि आरसीबी के लिए खेल रहे हो, कोई बोल रहा है लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए खेल रहे हो, तो दिल्ली कैपिटल्स बोल रही है हमारे लिए खेल रहे हो। तो क्या कुछ है, क्या rohit sharma का जो रिटेंशन की लिस्ट में नाम नहीं है क्या? अगर हार्दिक पांड्या को कैप्टन फिर से बनाया गया, जो रिटेंशन की जो रिटेन प्लेयर की जो लिस्ट आएगी ना, अगर हार्दिक पांड्या कैप्टन होंगे तो मुंबई में फिर से बवाल होने वाला, निश्चित तौर पर मुंबई से बवाल होने वाला है। इस मुंबई की टीम में जो ipl 2024 था ना, मुंबई ने नीचे से बॉटम से टॉप किया था, उसका सिर्फ एक ही कारण था, बगावत का जो दौर था, जो ड्रेसिंग रूम का माहौल था बहुत ज्यादा खराब था मुंबई इंडियंस का। और आप मुंबई के फैन होंगे तो बड़ी बारीकी के साथ आपने समझा होगा, देखा होगा। मैं तो भाई मुंबई का फैन हूं, इसलिए मैं इस इन चीजों को बहुत बारीकी से देखा। तो बहुत दिक्कत होने वाली है अगर rohit sharma कैप्टन नहीं रहते मुंबई के, हार्दिक पांड्या कैप्टन रहेंगे तो प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि तिलक वर्मा भी नहीं चाहते कि मुंबई के लिए खेलें, लेकिन मजबूर होंगे अगर उनको रिटेन किया जाएगा। लेकिन अंत में प्लेयर पर होता है कि उनको रिटेन किया जाए ना किया जाए, ना किया जाए, क्या वो ऑक्शन में जाना चाहते हैं। अगर rohit sharma ऑक्शन में जाएंगे तो बड़ी रकम होने वाली है, कम से कम 30-35 करोड़ में rohit sharma बिकने वाले हैं। इतनी बड़ी रकम हो गई कि इतिहास पलट जाएगा पूरा। और rohit sharma ऑक्शन में जाएंगे तो मुंबई इंडियंस के लिए तो बड़ी समस्या है, फिर वापस नहीं ले पाएंगे। और सारी टीम है जिसमें रॉयल चैलेंजर बैंगलोर पीछे पड़ जाएगी, लखनऊ सुपर जायंट्स पूरी तैयारी की है कि rohit sharma को अपने पाले में लें और कैप्टन बना दें। दिल्ली कैपिटल्स भी यही करने वाली है। अभी ऋषभ पंत को लेकर के दिल्ली कैपिटल्स ने क्लियर ये नहीं किया है कि हम ऋषभ को कैप्टन बना रहे हैं। वो इंतजार कर रहे हैं कि मुंबई की जो रिटेन player list होगा उसमें देखेंगे क्या rohit sharma या फिर उनके स्टार प्लेयर सूर्य कुमार यादव कहाँ हैं, उनको क्या रिटेन किया गया या फिर ऑक्शन में जा रहे हैं, इसके बाद डिसाइड करेंगे। ठीक है, वो हो सकता है कि लिस्ट में ऋषभ पंत को जरूर बतौर कप्तान या फिर रिटेन प्लेयर के तौर पर उनको रखा जाएगा, लेकिन अगर ये आते हैं, rohit sharma सूर्य कुमार यादव ऑक्शन में आते हैं, तो फिर सभी टीमों का जो रिटेंशन का जो गणित है ना वो पूरा का पूरा फेल होने वाला, क्योंकि आपका पर्स लिमिटेड है, पर्स लिमिटेड है। सूर्य कुमार यादव, बुमराह या फिर रोहित में से कोई दो ऑप्शन में आ गए तो फिर तो समस्याएं बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा रुपया खर्च करना पड़ेगा और आप ऑलरेडी रिटर्न कर लेंगे।
तो फिर कैसे मैनेज करेंगे? तो मैथमेटिकली ये भी काफ़ी टफ होने वाला है। इसलिए ipl को जो टीम बनाने का जो गणित है ना, बड़ा टफ है। बहुत सारी टीमें हैं जो अपनी टीमें ही नहीं आज तक बना पाई हैं। इतने ipl के सीजन खत्म हो गए, इतनी ट्रॉफियां और दूसरी टीमों ने उठा ली है। मुंबई ने पांच उठा ली, चेन्नई ने उठा ली, गुजरात नई टीम आई उसने उठा ली, लेकिन पंजाब, दिल्ली ये वो टीमें हैं जो अपना कॉम्बिनेशन ही नहीं बना पा रही हैं कि किस किन प्लेयर के साथ हम जाएं, कौन से हमारे तेरह चौदह प्लेयर टॉप के रहने वाले हैं। अगर rohit sharma, सूर्यकुमार यादव, बुमराह में से कोई आ, दो आ जाते हैं ऑक्शन में तो फिर छप्पड़ फाड़ के दोस्तों पैसा बरसने वाला है। और ईशान किशन आ जाएंगे उस पर भी पैसा बहुत बरसने वाला। इवन मुंबई मुंबई की बात बताइए, आपको क्या लगता है क्या rohit sharma को रॉयल चैलेंजर बैंगलोर से खेल लेना चाहिए या फिर ऑक्शन में जाना चाहिए? क्या मुंबई वाले रिटेन कर लेंगे, rohit sharma को छोड़ देंगे? छोड़ना तो बड़ा, मुझे बड़ा मुश्किल लगता है कि शायद rohit sharma को मुंबई रिलीज नहीं करेगी, किसी कीमत पर नहीं करेगी। मुंबई के लिए ही सिरदर्द बन जाएंगे। लेकिन इंटरेस्टिंग है, रिलीज कर देंगे तो फिर जो ipl mega auction है ना, वो ipl जैसे चालू हो गया ना पहला मैच, उस तरीके से इंटरेस्टिंग होने वाला। और इस बार का जो mega auction है वो इंडिया से बाहर होने वाला है। क्या दुबई जाएगा या फिर किसी और जगह पर इसको शिफ्ट किया जाएगा, लेकिन इतना confirm है कि इंडिया में इस बार ऑक्शन नहीं होने वाला। तो आपका क्या ख्याल है, क्या rohit sharma को रिलीज किया जाएगा या रिटेन किया जाएगा? और अगर आप मुंबई के फैन हैं तो मुझे कमेंट करके वो पांच रिटेन प्लेयर बता दीजिए जो इकतीस अक्टूबर से पहले मुंबई की लिस्ट में होंगे और जिनको जब रिलीज होगी और लिस्ट तो उसमें से नाम होंगे। अगर आप मुंबई को सही से फॉलो करते होंगे तो वो पता चल जाएगा। आप कमेंट करके जरूर बताइए मुंबई के वो पांच प्लेयर कौन से हैं जिनको मुंबई इंडियंस रिलीज कर सकती है। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दो।